हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको हाथ और पैरों के कालेपन को दूर करके हाथ और पैरों के मैल को दूर करने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ, जिससे आपके हाथ और पैरों के मैल बहुत ही आसानी से दूर होंगे, कालापन दूर होगा, आपकी त्वचा साफ सुथरी और गोरी हो जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर लेना वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके हाथ और पैरों पर कालापन हो जाता है, टैनिंग हो जाती है। धूप में अधिक देर रहने की वजह से हाथ और पैरों पर टैनिंग हो जाती है, जो देखने में काफी बुरी लगती है। इसके अलावा हाथ और पैरों की त्वचा सख्त हो जाती है और काली पड़ जाती है। इस नुस्खे से आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा टमाटर। आपको टमाटर का रस लेना है। टमाटर हमारी त्वचा को ब्लीच करता है, यह हमारी त्वचा से मैल और कालेपन को दूर करता है, त्वचा को गोरा निखरा बनाता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है चावल का आटा। चावल का आटा आप घर पर चावलों को पीस करके आप तैयार कर सकते हैं। यह बहुत ही अच्छा स्क्रब का काम करता है, जिससे आपकी त्वचा अच्छे से क्लीन होती है, त्वचा का कालापन दूर होता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है नींबू का रस। एक चम्मच आपको इसमें नींबू का रस मिक्स कर लेना है। नींबू भी हमारी त्वचा को गोरा निखरा और बेदाग बनाता है, साथ ही इससे हमारी त्वचा के दाग धब्बे भी दूर होते हैं। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है वैसलीन। थोड़ी सी मात्रा में आपको वैसलीन लेनी है, जिससे आपकी त्वचा सॉफ्ट बनी रहेगी, स्मूथ बनी रहेगी, आपकी त्वचा ड्राई नहीं होगी। अब इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसका इस्तेमाल करना है आपको अपनी त्वचा पर। इसे अच्छे से लगाएं और आपको इससे मसाज करनी है अपने त्वचा की पांच मिनट तक। चावल के आटे के इस्तेमाल से आपकी त्वचा का मैल बहुत ही आसानी से दूर होगा। मसाज करने के बाद आप इसे 10 मिनट के लिए लगा के छोड़ें, फिर आप नॉर्मल पानी से धो लें। इससे आपके हाथ और पैरों का कालापन पूरी तरह से दूर हो जाएगा और आपकी त्वचा गोरी निखरी और बेदाग हो जाएगी। हफ्ते में तीन से चार बार इसका इस्तेमाल करें, आपके हाथ पैरों का टैनिंग दूर होगा और त्वचा बहुत ही ज्यादा खूबसूरत हो जाएगी। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लेना वीडियोस को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।